अगर आप स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हो और ख़ास तौर पे इंट्राडे के लिए, तो आपको एक बात समझनी होगी कि इंट्राडे में एल्गोरिदम काम करते हैं। तो एल्गोरिदम को बीट करना इतना आसान नहीं होता है कि हम किसी इंडिकेटर्स वगैरह की सहायता से आसानी से उसको बीट कर पाएँ। सिर्फ वो बीट कैसे होगा, data की मदद से। और आपको पता है कि मैं जो भी स्टॉक देता हूँ data के आधार पे ही देता हूँ, उन्हीं से कैलकुलेशन अलग-अलग फैक्टर पे कैलकुलेट करके एक या दो या तीन ही स्टॉक देता हूँ, और वही स्टॉक देता हूँ जिसमें अच्छी खासी मूव आने वाली होती है। और हमारा भरपूर एम आई एस प्रोडक्ट में क्वांटिटी में भी अगर स्टॉक उठाओगे तो अच्छा खासा पैसा मिलेगा। वही स्टॉक दिए हैं, पुराने वीडियो देखना, मात्र पाँच रोज़ से मैं स्टॉक दे रहा हूँ, तीन तीन स्टॉक दिए हैं मैंने अलग अलग। एक भी स्टॉक ऐसा नहीं मिलेगा आपको कि जिसमें स्टॉप लॉस या मेरी बाइंग प्राइस भी यही हो। स्टॉप लॉस तो देता ही नहीं हूँ, ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हो। मेरा स्टॉप लॉस हमेशा बाइंग प्राइस ही होती है, क्योंकि स्टॉप लॉस का एक अपना महत्व है। मैंने एक वीडियो डाला हुआ है, उसको जिस रोज़ आप समझ गए स्टॉप लॉस क्या होता है। स्टॉप लॉस ये नहीं होता है कि हम हमारा ओपनिंग बैलेंस ही माइनस में हो जाए। एक बार वो समझ गए तो आपका जो ट्रेडिंग लेने का और स्टॉक फाइंड आउट करने का तरीका ऑटोमेटिक ही बदल जाएगा। खैर हम उस टॉपिक पे नहीं जा रहे, जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ कि हमारे तीन स्टॉक कौन से हैं। और कोई भी इंसान, चाहे मैं हूँ, कोई भी हो, ये चैनल हो, अगर वो स्टॉक दे रहा है तो उसका रिपोर्ट कार्ड ज़रूर देखना। रिपोर्ट कार्ड का मतलब ये है कि आप उसने जो पिछले, क्योंकि आप, मेरा कुछ नहीं जा रहा, मैं तो बता रहा हूँ, लेकिन आप जेब से पैसे लगा रहे हो, आपकी मेहनत, आपके परिवार की मेहनत का पैसा जा रहा है, तो इसलिए एक बार ज़रूर चेक किया करना। जो भी हो, मेरा भी है तो आप बिल्कुल चेक करना। अगर गलत लगे तो आप बाकायदा खुशी से अनसब्सक्राइब होके जाना और कमेंट में बोल के जाना। पर बाकी अगर कोई सही बता रहा, गलत बता रहा, वो बोलने से कुछ भी नहीं होता है। तो इसलिए क्या है कि आप ये बात ज़रूर ध्यान रखना। मैंने एक वीडियो डाला है, एक तो स्टॉप लॉस वाला ज़रूर देखना, एक रिपोर्ट कार्ड के लिए ये वाला वीडियो, इसको ज़रूर देखना। चैनल पे जाओगे तो ये मिल जाएगा। इसको अब मैं जल्दी से बता देता हूँ कि अपने कौन से स्टॉक है। पहला है अपोलो हॉस्पिटल। इसमें कहाँ पे बाइंग सेलिंग करनी है मैं अभी आपको आगे बता रहा हूँ। पहला है अपोलो हॉस्पिटल, दूसरा आ गया ब्रिटानिया, ये दो स्टॉक हो गए। और तीसरा, तीसरा मैं बता रहा हूँ दो सेकेंड में, और तीसरा स्टॉक है भारती एयरटेल। ये तीन स्टॉक है। ब्रिटानिया का मैंने मंगलवार के रोज़ दिया था, उसका ना तो ब्रेक ब्रेकआउट हुआ है ना ब्रेकडाउन हुआ, तो एक बार उसको देख लेना कौन सी प्राइस दी हुई थी, किस तरीके से ये करना है। भारती एयरटेल है, इसको 506 से ऊपर जाए, है ना, ध्यान से सुनना, 506 से ऊपर जाए तो बाई करना है, पाँच सौ चौरासी से नीचे आए तो सेल करना है। प्लस ये जितने रोज़ नेरो रेंज में चल रहा है उनकी कैंडल काउंट कर लेना आप। जैसे कि मैं उदाहरण के तौर पे बता देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि हम गए भारती एयरटेल में, ये तीन रोज़ से नेरो रेंज में, इनकी टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी चेक कर लेना, उसका एवरेज निकालना। मैंने बताया हुआ है, ये रिपोर्ट आल रिपोर्ट में मिल जाएगी, नेसिक साइट में, भाव कॉपी में मिल जाएगी, साइट में भी है, है ना, उसमें जाके दो तीन प्रोडक्ट आसानी से मिल जाएगी। लाइव मार्केट में आप वॉल्यूम जब भी स्टॉक ट्रेडिंग करो तो वॉल्यूम का जो रहता है वो जैसे क्रॉस करें, कौन सा, जो एवरेज प्राइस, और जिधर ये ब्रेकआउट दे, याद रखना कि मान लीजिए कि एवरेज कम है, जो एवरेज से कम ट्रेडेड क्वांटिटी है, तो आप बिल्कुल भी ट्रेड मत लेना, क्योंकि वो एक फेक ब्रेकआउट होता है। अगर एवरेज को बीट कर रहा है जो वॉल्यूम शेयर है, है ना, तो आप आंख बंद करके जिधर भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे, जितनी आप में ताकत हो उतनी क्वांटिटी में फिर बाई करना या सेल करना, आपको पूरा पैसा मिलेगा, एक रुपये का भी लॉस नहीं होगा। और लॉस होगा ही नहीं, क्योंकि स्टॉप लॉस हमारा जो हमारी बाइंग या सेलिंग प्राइस रहती है वही रहती है। ये यहाँ पर आप जिस भी स्टॉक है, जो भी हमारा स्टॉक है, वहाँ लिस्ट आ जाएगी, जितने भी रोज़ नेरो रेंज है, टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी का एवरेज निकाल लेना और लाइव मार्केट में मस्त देखना, आपको कोई टेंशन ही नहीं है कि पाँच मिनट की कैंडल लगाओ जो भी है, क्या आसानी से ये करना, ऐसा ही उसमें करना। कौन सा स्टॉक है हमारा अगला, अपोलो हॉस्पिटल आ गया, भारती एयरटेल है ना। अपोलो हॉस्पिटल में तेरह सौ बारह के ऊपर जाए बाई करना, बारह सौ चौपन के नीचे जाए सेल कर देना। एवरेज क्वांटिटी लेना, ये जितने रोज नेरो रेंज में ट्रेड कर रहे हैं, ये चार रोज से कर रहा है नेरो रेंज, इसकी एवरेज ले, ले एवरेज निकालना। मस्त आप बिना टेंशन से, मतलब इंट्राडे में कभी भी हद से ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाया जाता और टेंशन में तो काम होता ही नहीं है, तो इसलिए आप ये और ब्रिटानिया का बताया हुआ है, जितने रोज नेरो रेंज चल रहा है वो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी काउंट कर लीजिए, उनका एवरेज लाइव मार्केट में देखिए, बाकायदा आपको पैसा मिलेगा ना, अच्छा खासा मिलेगा। मेरे पुराने वीडियो, पुराने क्या मात्र चार पाँच सात ही वीडियो है क्योंकि स्टॉक के, उनको देख लीजिए, आपको टोटल टेन मतलब समझ में आ जाएगा कि किस तरह ये मैं कैसे फाइंड आउट करता हूँ। ऐसा नहीं है कि आप भी नेरो रेंज का कोई सा स्टॉक उठा लो ना उस आधार पे ट्रेड करने लग जाओ, क्योंकि नहीं तो ऐसे उलझोगे कि मतलब अब मैं कुछ भी नहीं बता सकता। अभी तो क्या बताऊँ, मैं आने वाले समय में इनको डालता रहूँगा कि कैसे फाइंड आउट करना, क्या करना, क्योंकि अभी क्या है स्टार्टिंग चैनल है तो ज़्यादा वो सब्सक्राइबर नहीं है, इसलिए मैं कुछ ज़्यादा डिटेल में डाल भी नहीं रहा हूँ, क्योंकि आपको जितना अभी काम में आ रहा है इंट्राडे में आप कमा रहे हो उतना मैं बाकायदा दे रहा हूँ अच्छा खासा।
आप ये वीडियो ज़रूर देखना एक बार, इससे बहुत कुछ आपको समझ में आ जाएगा। एक स्टॉप लॉस वाला ज़रूर देखना, क्योंकि स्टॉप लॉस वो चीज़ है कि हमारी मेहनत बचेगी उसमें। तो ये पाँच दस मिनट लगेंगे आपके, तो इनको ज़रूर देखना अगर आप स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हो तो। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।